नमस्कार प्यारे स्टूडेंट्स, नमस्कार साथियों, आप सभी का Dehradun Classes के इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मैं एच एम राजा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट्स, आज हम बीएसटीसी एग्ज़ाम 2022, आज 8 अक्टूबर 2022 को बीएसटीसी का पेपर समाप्त हो चुका है। मैं आपके सामने बीएसटीसी की आंसर की बिल्कुल सही सटीक जितने प्रश्न मुझे डियर स्टूडेंट्स के द्वारा भेजे गए थे उन प्रश्नों को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। प्रश्न किस किस प्रकार से पूछे गए थे, पहली चीज़ तो यह। दूसरी बात बेटा, अगर आपके पास भी अगर कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर उस प्रश्न को कमेंट कीजिए ताकि आने वाले बच्चों को और भी पता लग सके। तो चलते हैं हम आज के उन प्रश्नों की ओर कि किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे। देखिए, मैंने उन सभी प्रश्नों की PDF यहाँ पर बना ली है और आपको PDF स्वरूप उन प्रश्नों को भी मैं आपको उपलब्ध करवाऊंगा, ठीक है। चलिए, आज का पहला प्रश्न आपके सामने है, आपकी स्क्रीन पर है। पहला प्रश्न पूछा गया, मल्लीनाथ पशु मेला कहाँ पर आयोजित होता है? ये मल्लीनाथ पशु मेला राजस्थान के किस जिले में आयोजित होता है आपसे पूछा। और मल्लीनाथ पशु मेला होता है बेटा तिलवाड़ा, तिलवाड़ा के अंदर। और ये तिलवाड़ा कहाँ पड़ता है? तिलवाड़ा पड़ता है बांसवाड़ा के अंदर, सॉरी माफ कीजिएगा, तिलवाड़ा कहाँ पड़ता है? बाड़मेर के अंदर। तो तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर ये आयोजित होता है मल्लीनाथ पशु मेला। मल्लीनाथ जी राठौड़ थे और मल्लीनाथ जी राठौड़ का मंदिर, प्रसिद्ध मंदिर तिलवाड़ा बाड़मेर में। दूसरा प्रश्न एक साहित्य में से पूछा गया था, मारवाड़रा परगनारी विकत के लेखक कौन थे और इसके लेखक कौन थे? मुणोत नैणसी इसके प्रसिद्ध लेखक थे, ये आपको ध्यान रखना। मुणोत नैणसी इसके प्रसिद्ध लेखक थे। और इसी मुणोत नैणसी को एक व्यक्ति हुआ था जिसका नाम था मुंशी देवी प्रसाद। इस मुंशी देवी प्रसाद के द्वारा इस मुणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल भी कहा जाता है। तीसरा प्रश्न देखिए मित्रों, तीसरा प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया, आपको ध्यान में रखना है। और तीसरा प्रश्न कितना प्यारा प्रश्न पूछा गया था कि शिवरात्रि पशु मेला कब आयोजित होता है? इसके आंसर मैं आपके सामने लेकर आया हूं। और ये पशु मेले का आयोजन कब होता है तो आपको ये ध्यान रखना, इस पशु मेले का आयोजन कब होता है, ये फाल्गुन मास के अंदर होता है। और फाल्गुन मास के अंदर भी कब होता है? कृष्ण पक्ष की तेरस को शिवरात्रि। शिवरात्रि के दिन राजस्थान में मेला कहाँ कहाँ लगता है? एक तो मेला लगता है सिवाड़ में, एक तो मेला लगता है सिवाड़ में। सिवाड़ कहाँ पड़ता है? सवाई माधोपुर के अंदर। इसका प्रसिद्ध क्या लगता है? मेला लगता है, ठीक है।
शिवरात्रि पशु मेला। राजस्थान अभिलेखागार कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान जो अभिलेखागार है ये राजस्थान अभिलेखागार राजस्थान के बीकानेर जिले के अंदर स्थित है। ये राजस्थान के बीकानेर जिले के अंदर है, ये ध्यान रखना। शुरू में इसकी स्थापना थी ना वो जयपुर जिले के अंदर की गई थी। शुरू में इसकी स्थापना कहाँ पे की गई थी? जयपुर जिले में की गई थी, मगर बाद में इसको बीकानेर। एक ये देखो खेराड़ी भाषा कहाँ बोली जाती है, यह प्रश्न भी पूछा गया था। और खेराड़ी भाषा राजस्थान के टोंक जिले के अंदर बोली जाती है। और इस टोंक जिले के अंदर ध्यान से सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, इस टोंक जिले के अंदर आपको एक भेड़ की नस्ल भी मिलती है और ये कई बार पूछी जाती है खेराड़ी भेड़ की नस्ल, और खेराड़ी एक भेड़ की नस्ल है, ये राज्य ये भी राजस्थान के टोंक जिले में। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान का छठा प्रश्न कितना अच्छा प्रश्न यहाँ पर दिया गया था, प्रश्न बहुत अच्छा था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियां थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में कुल सैनिक छावनियों की संख्या कितनी थी, ये चीज़ें यहाँ पर पूछी गई है। और यहाँ कुल सैनिक छावनियों की संख्या कितनी रखी गई थी, तो कुल सैनिक छावनियों की संख्या रखी गई थी यहाँ पर छः सैनिक छावनियाँ थी टोटल राजस्थान के अंदर। अब ये जो छह सैनिक छावनियाँ कौन थी, नंबर एक पे आती है बेटा नसीराबाद, नंबर एक पे आती है नसीराबाद, नंबर दो पे आती है आपको पता होगा अजमेर के अंदर ब्यावर, ये ब्यावर भी अजमेर के अंदर है। नीमच नंबर तीन पे आती है, ये भी आप जानते हो। एरनपुर आती है नंबर चार पे, पाली के अंदर है। नंबर पाँच के अंदर क्या आती है, देवली आती है, और नंबर छः पे खैरवाड़ा आती है। ये सभी राजस्थान। सातवां प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया है यहाँ पे। सातवां प्रश्न कि नवीन राजस्थान, नवीन राजस्थान समाचार पत्र कहाँ से निकलता है, ये प्रश्न पूछा गया। नवीन राजस्थान समाचार पत्र अजमेर से निकलता है। बिंदुलाल भट्टाचार्य का संबंध किससे है, तो बिंदुलाल भट्टाचार्य का संबंध है बिजोलिया किसान आंदोलन। और बिजोलिया किसान आंदोलन के अंदर ये ध्यान रखना, बिजोलिया किसान आंदोलन के अंदर ये क्या था, एक जांच आयोग था। ये एक जांच आयोग था, ये मेवाड़ महाराणा के द्वारा भेजा गया था और मेवाड़ महाराणा के द्वारा भेजा गया एक जांच आयोग था और उसका नाम था बिंदुलाल भट्टाचार्य। प्रश्न नौ नंबर पे क्या था, प्रश्न नौ नंबर पे है बेटा कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन किसके द्वारा किया गया। देखो कितना अच्छा प्रश्न पूछा गया, कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन, और ये उत्खनन किया गया था बीबी लाल और बी के थापर के द्वारा। कालीबंगा सभ्यता राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में, ये हनुमानगढ़ जिले में है। ये भी बता देते हैं ये कौन सी नदी के किनारे है, तो ये घग्गर नदी के किनारे पर स्थित है। ठीक है, आगे देखिए, सरपंच अपना त्याग पत्र किसको देता है, तो ये विकास अधिकारी को देता है। सरपंच को शपथ कौन दिलाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना। सरपंच को शपथ कौन दिलाता है, शपथ, और सरपंच को शपथ कौन दिलाता है, पीठासीन अधिकारी दिलाता है। जो पीठासीन अधिकारी होता है वो पीठासीन अधिकारी सरपंच को क्या दिलाता है, शपथ दिलाता है। यह बात आपको ध्यान में रखना। ग्यारहवां और बारहवां प्रश्न देखिए आप, स्थापत्य कला के जनक कौन है, इसमें प्रश्न पूछा गया। स्थापत्य कला का जनक कौन है? तो स्थापत्य कला का जनक है राणा कुंभा। राणा कुंभा को राजस्थान में स्थापत्य कला का जनक माना जाता है। कहते बेटा कि राजस्थान के अंदर चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण अकेले राणा कुंभा के द्वारा करवाया गया था, इसलिए राणा कुंभा को स्थापत्य कला का जनक माना जाता है। अगला प्रश्न देखिए कि कृपाल सिंह शेखावत के बारे में पूछा गया। कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किससे है? तो कृपाल सिंह शेखावत का संबंध ब्लू पोट्री से है। किससे है बेटा? ब्लू पोट्री से है। ये ब्लू पोट्री किसके शासनकाल में आई थी? तो जयपुर का एक शासक था, आपने नाम सुना होगा, राम सिंह सेकंड। उस राम सिंह सेकंड के शासनकाल से ये अपने राजस्थान के अंदर आई थी ब्लू पोट्री, और इसके जो प्रवर्तक थे, जो जनक थे, वो कौन है? कृपाल सिंह शेखावत। तेरहवां प्रश्न देखो कितना अच्छा प्रश्न पूछा गया, कृष्ण क्रांति का संबंध किससे है? कृष्ण क्रांति का संबंध बेटा पेट्रोलियम से है, यह बात आपको ध्यान में रखनी है। कृष्ण क्रांति का संबंध पेट्रोलियम से माना जाता है, यह आपको ध्यान में रखना अच्छे तरीके से, ठीक है ना। दूसरी बात, अगला प्रश्न देखिए, चौदहवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, चौदहवां, पंद्रहवां और सोलहवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, और आप एक बार इसको देख लीजिएगा। पहला है राजस्थान बास्केटबॉल, ध्यान रखना जो राजस्थान का प्रश्न थोड़े से इधर उधर, एक मिनट, पंद्रहवां प्रश्न, चौदहवां प्रश्न देखिए, चौदहवां प्रश्न क्या आपका यहाँ पे, चौदहवां प्रश्न पूछा गया राजस्थान राज्य खेल बास, राजस्थान का राज्य खेल पूछ लिया, बास्केटबॉल है। राजस्थान का राज्य पक्षी भी पूछा जा सकता था, राजस्थान का राज्य वृक्ष भी पूछा जा सकता था। राजस्थान की पाकिस्तान के साथ सीमा कितनी लगती है? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। सर्वाधिक नदियों वाला संभाग भी यहाँ पर पूछा गया कि सबसे ज़्यादा नदियाँ कौन से संभाग में, तो सबसे ज़्यादा नदियाँ हैं कोटा संभाग के अंदर सबसे ज़्यादा नदियाँ हैं। और अगर जिला पूछ ले सबसे ज़्यादा नदियाँ कौन से जिले के अंदर है, तो फिर उसका आंसर आपका चित्तौड़गढ़ होगा। सत्रहवां और अठारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। ऊंट की खाल पर चित्रकला की जाती है, ऊंट की खाल पर जो चित्रकला की जाती है उसे उस्ताकला कहते हैं। और उस्ताकला राजस्थान के कहाँ पर होती है? बीकानेर के अंदर। ये राजस्थान में उस्ताकला ऊंट की खाल पर जो चित्रकारी होती है उसे उस्ताकला के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए बालाथल सभ्यता के बारे में देख लीजिए आप। बालाथल सभ्यता कहाँ पर है? उदयपुर के अंदर स्थित है बालाथल सभ्यता। ये प्रश्न भी आपके एसटीसी के अंदर पूछा गया प्रश्न है। उन्नीसवां प्रश्न देखिए आप लोग, बिरला सीमेंट का कारखाना कहाँ पर है? मैंने आपसे कहा था कि राजस्थान के अंदर सबसे ज्यादा जो सीमेंट होता है, राजस्थान में जो सबसे ज्यादा सीमेंट होता है वो चित्तौड़गढ़ में होता है। राजस्थान में सीमेंट उत्पादन का प्रमुख कारण यह है कि राजस्थान के अंदर सबसे ज्यादा क्या निकलता है? चूना पत्थर निकलता है, सबसे ज्यादा चूना पत्थर निकलता है, ठीक है। अजमेर का राजस्थान में विलय कब हुआ? देखो कितना अच्छा प्रश्न पूछा गया। अजमेर का राजस्थान में विलय कब हुआ? तो अजमेर का विलय हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, जिस दिन मेरवाड़ा मिला, जिस दिन मेरवाड़ा मिला उसी दिन ये मिला।
आगे देखिए इक्कीसवां और बाईसवां प्रश्न देखिए आप। गंग नहर कौन लेकर आया? गंग नहर गंगानगर में गंगा सिंह के द्वारा लाई गई, ये ध्यान रखना। ये राजस्थान की पहली नहर है, राजस्थान की पहली पहली नहर है। और राजस्थान की पहली नहर कौन सी है? गंगा सिंह के द्वारा गंग नहर गंगानगर में लाई गई। विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क, और ये निर्माणाधीन है, विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क जोधपुर के अंदर है, भड़ला गांव में। तो भड़ला जोधपुर के अंदर ये पार्क है। तेईसवां प्रश्न देखिए मित्रों, तेईसवां बाड़मेर सांचौर बेसिन, राजस्थान के अंदर चार तेल बेसिन है। पहला यही है, ये सबसे बड़ा तेल बेसिन और है राजस्थान का। अगर पूछे ना कि राज्य का सबसे बड़ा तेल बेसिन कौन सा है, तो सबसे बड़ा तेल बेसिन यही है, बाड़मेर सांचौर तेल बेसिन। इसी के अंदर रिफाइनरी लगाई गई है। एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म, ये भी एसटीसी के अंदर पूछा गया एक प्रश्न था। ये सभी डियर स्टूडेंट्स के द्वारा भेजे गए। सूरतगढ़ गंगानगर में एशिया का सबसे बड़ा फार्म है। आगे देखिए, कलयुग का कर्ण किसे कहते हैं? तो बीकानेर के शासक राव लूणकर्ण को कलयुग का कर्ण कहते हैं बेटा, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगला है, राजस्थान को कितने भौतिक प्रदेशों में बांटा गया, ये प्रश्न आपसे पूछा गया। राजस्थान को टोटल चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया। नंबर एक थार का मरुस्थल, नंबर दो अरावली, नंबर तीन पूर्वी मैदानी भाग, नंबर चार हाड़ौती का पठार। सत्ताईसवां प्रश्न देखिए मित्रों, और सत्ताईसवां प्रश्न क्या था? बेणेश्वर धाम डूंगरपुर, ये जो बेणेश्वर धाम डूंगरपुर के बारे में पूछा गया, यहाँ क्या होता है, एक त्रिवेणी संगम का आयोजन भी होता है। यहाँ एक त्रिवेणी संगम लगता है, ये आपको ध्यान रखना। यहाँ तीन नदियाँ मिलती है, सोम, यहाँ मिलती है माही और यहाँ मिलती है जाखम। ये तीनों नदियाँ यहाँ पर आकर क्या करती है, मिलती है बेणेश्वर धाम डूंगरपुर, जहाँ खंडित शिवलिंग की क्या होती है पूजा। और यहाँ माघ पूर्णिमा को क्या लगता है, मेला। यहाँ माघ पूर्णिमा को मेला भी लगता है, माघ के महीने में पूर्णिमा को। उस मेले को बेटा क्या कहते हैं, आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। आदिवासियों का क्या कहा जाता है, कुंभ। प्रश्न नंबर अट्ठाईसवां क्या था? अब देखिए प्रश्न कितना अच्छा प्रश्न पूछा गया था यहाँ पे कि चौरासी खंभों की छतरी कहाँ पर है? चौरासी खंभों की छतरी कहाँ पर है? और चौरासी खंभों की छतरी बूंदी के अंदर है, जबकि अस्सी खंभों की छतरी राजस्थान के अलवर जिले में है। कुचामनी ख्याल के प्रसिद्ध प्रवर्तक कौन थे? तो लच्छी राम जी कुचामनी ख्याल के प्रसिद्ध प्रवर्तककार है, ये भी ध्यान रखना आपको अच्छी तरीके से, ठीक है। तीसवां और इकतीसवां प्रश्न बड़ा अच्छा प्रश्न पूछा गया मित्रों, ध्यान से सुनना। प्रश्नों का लेवल बहुत अच्छा था, ज़्यादा वो नहीं था, बिल्कुल नॉर्मल प्रश्न यहाँ पर आपसे पूछे गए थे।
राजस्थान में काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है, यानी किस क्षेत्र में राजस्थान में काली मिट्टी उपयुक्त है? तो राजस्थान के किस क्षेत्र में काली मिट्टी उपयुक्त है? तो राजस्थान के अंदर सबसे ज़्यादा जो काली मिट्टी पाई जाती है वो हाड़ौती क्षेत्र में रहती है। और काली मिट्टी के लिए किसकी खेती आवश्यक है? तो काली मिट्टी के लिए कपास, ये जरूर ध्यान रखना, कपासी मिट्टी भी कहते हैं इस काली मिट्टी को, या वर्टिसोल्स भी कहते हैं, वर्टिसोल्स भी कहते हैं। एक तेजाजी का जन्म पूछा गया, तेजाजी का जन्म कहाँ हुआ? खड़नाल गांव नागौर में तेजाजी महाराज का क्या हुआ था जन्म। बत्तीसवां प्रश्न देखिए, लक्ष्मण जी का अवतार किसे मानते हैं? पाबू जी महाराज को लक्ष्मण जी का अवतार मानते हैं, पाबू जी राठौड़। और इनका जन्म हुआ था बेटा कोल्लू मंड फलोदी गांव जोधपुर में, और कोल्लू मंड में पाबू जी महाराज का जन्म हुआ था, तो ध्यान रखें पाबू जी राठौड़। अगला प्रश्न देखिए, थोड़ा जोड़ो पागड़ी ए रजपूती राख ली जय पाबू जी राठौड़। थोड़ा जोड़ो पागड़ी मूछा ताणी मरोड़ ए रजपूती राख ली जय बाबूजी राठौड़। तैतीसवां और चौंतीसवां प्रश्न देखिए आगे, जितने प्रश्न मुझे मिले। उदयपुर की स्थापना के बारे में पूछा, बच्चों ने बताया कि सब उदयपुर की स्थापना के बारे में पूछा, तो उदयपुर की स्थापना कब हुई? उदयपुर की स्थापना हुई थी, आपको ये ध्यान रखना, ये पंद्रह सौ उनसठ के अंदर उदयपुर की स्थापना हुई और उदय सिंह जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। बूंदी का संस्थापक कौन था? ये तो बिल्कुल सरल था। बूंदी का संस्थापक बूंदा मीणा जी थे और बूंदा मीणा जी के द्वारा इसकी क्या की गई थी? स्थापना की गई थी। किस शहर की? बूंदी शहर की स्थापना की गई थी बूंदा मीणा के द्वारा। पैंतीसवां और छत्तीसवां प्रश्न है, प्रश्न बड़ा अच्छा था। इसमें पूछा गया था अहिछत्रपुर का नाम पूछा गया था कि अहिछत्रपुर नागौर का प्राचीन नाम क्या था? तो नागौर का प्राचीन नाम था अहिछत्रपुर। ये चौहानों की प्रारंभिक राजधानी भी मानी जाती है अहिछत्रपुर नागौर। गढ़बीटली दुर्ग कहाँ पर है? अजमेर में है। इसी दुर्ग को तारागढ़ के किले के नाम से भी जाना जाता है। तो तारागढ़ का किला भी किसको कहते हैं? गढ़बीटली दुर्ग को ही तारागढ़ का किला के नाम से जाना जाता। सैंतीसवां और अड़तीसवां प्रश्न देखिए मित्रों, मेवल क्षेत्र किसका है? मेवल, मेवल क्षेत्र या मेवल क्षेत्र के बारे में आपसे पूछा गया, तो मेवल किसका प्राचीन नाम है? पहले तो आपको ये देखना है। मेवल डूंगरपुर और बांसवाड़ा के आसपास के क्षेत्र को मेवल कहते हैं। सांझी पूजा, सांझी पूजा कौन करती है? अविवाहित कन्याओं के द्वारा सांझी को की पूजा की जाती है। उनतालीसवां प्रश्न है, राज्य मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी होती है? इसका प्रश्न नीचे, उत्तर नीचे चला गया। राज्य मंत्रिमंडल, देखो प्रश्न बहुत अच्छा था कि राज्य मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी होती है? विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, ये आपको ध्यान रखना।
चालीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जोधपुर प्रजामंडल के संस्थापक कौन थे? जय नारायण व्यास थे, जिन्हें मारवाड़ का गांधी भी कहा जाता है, जय नारायण व्यास को। प्रताप का अग्रगामी किस शासक को कहा जाता है? महाराणा प्रताप के अग्रगामी ये जोधपुर के शासक थे राव चंद्रसेन। इनको मारवाड़ का प्रताप, भूला बिसरा राजा, प्रताप का अग्रगामी आदि नामों से जाना जाता है, जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी, जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी, इसलिए इसकी तुलना किससे की गई? अकबर से। तो मित्रों मुझे सभी स्टूडेंट, डियर स्टूडेंट्स के द्वारा टोटल यहाँ मुझे इकतालीस प्रश्न भेजे गए थे जीके के, पचास प्रश्न सारे आते हैं, फिर भी आठ नौ प्रश्न मिस हो गए। आप सभी मिलान करें। आपको अगर उन प्रश्नों का अगर आपको याद है तो आप ज़रूर उसको कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और इस क्लास को आगे बहुत शेयर करें। तो ये मैंने बिल्कुल सटीक आंसर की आपको बताई है। बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप आराम से इसका आनंद लीजिए, इस क्लास को देखिए।